हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ स्नेहा और आप देख रहे हैं sneha's tasty recipes. तो देर किस बात की, आइए शुरू करते हैं। तो आज हम बनाते हैं poha. Poha बनाना वैसे तो बहुत सिंपल है, लेकिन थोड़ी सी उसमें बातें होती हैं जिससे कि poha निखर कर आता है। तो मैंने यहाँ पे लिया है दो कटोरी poha. इसे पानी में भिगोकर एक मिनट के लिए छोड़ देना है और एक मिनट के बाद इसे फटाफट से छान लेना है। अगर आप ज़्यादा देर तक पानी में रखोगे तो poha गल जाएगा। अब आपका poha जो है नरम होना शुरू होगा, तो जितना भी पानी इसमें बचा होगा poha उसमें फूलने लगेगा। तो अब इसमें फ्लेवर भी डाल देते हैं, जैसे कि नमक और चीनी। थोड़ी देर बाद इसे मिला लेते हैं और आप देख सकते हो कि poha एकदम नरम है। Poha बनाने के लिए आप सब्जियां भी अपनी पसंद की डाल सकते हो। तो मैं यहाँ पर आलू ले रही हूँ, प्याज ले रही हूँ, अदरक और हरी मिर्च ले रही हूँ। तो इन सारी चीज़ों को रफली चॉप कर लेना है ताकि ये जल्दी से पक जाए। कढ़ाई में सबसे पहले आपको तेल डालना है और ज़्यादा तेल नहीं डालना है, थोड़ा सा ही काफ़ी होगा। फिर मैंने यहाँ पर दो चम्मच मूंगफलियाँ डाल दिया। मूंगफलियों को चटकने तक अच्छे से पकाना है ताकि वो करारी हो जाए, क्रिस्प हो जाए। ये हमारे poha में एक अलग ही फ्लेवर देती है। तो इसको अच्छे से पकाना और निकाल लेना। और फटाफट से poha बनाना शुरू करते हैं। तो उसी तेल में सबसे पहले आलू डाल दिया है, क्योंकि आलू को पकने में सबसे ज़्यादा टाइम लगेगा। कच्चा आलू है। थोड़ी देर आप आलू को रोस्ट करना और थोड़ी देर बाद इसे ढक देना ताकि अंदर तक आलू अच्छे से पक जाए, सॉफ्ट हो जाए। थोड़ी देर बाद आप आलू को देखोगे तो ये भुन भी जाएगा और सॉफ्ट भी हो जाएगा। तो आलू को थोड़ा साइड कर देना और तेल में यहाँ पर एक चम्मच राई डाल देना और कटी हुई हरी मिर्च, घिसी हुई अदरक भी डाल देना। अब इसे मिलाना और हाँ, इसमें प्याज भी डाल देना। प्याज को तो ज़्यादा पकाना नहीं है। जैसे ही प्याज का कलर हल्का सा चेंज होगा आप इसमें आधा चम्मच हल्दी डाल देना। अब हल्दी को भून लेना सारी सब्जियों के साथ दो तीन मिनट, फिर poha डाल देना इसमें। Poha में ऑलरेडी चीनी और नमक है और लास्ट में मैंने जो मूंगफलियों को रोस्ट करके रखा था वो डाल देंगे।
अब इन सारी चीज़ों को मिलाना और Poha लगभग तैयार है। लेकिन एक सीक्रेट चीज़ करेंगे जिससे कि Poha और भी लंबे टाइम तक नरम रहेगा। तो मैंने यहाँ पर पानी लिया है, हल्का सा यहाँ पर छिड़क देना और पोहे को ढककर तीन से चार मिनट के लिए छोड़ देना है। इसके बाद जब आप खोलोगे, नरम नरम Poha बनकर तैयार है। आप देख सकते हो कि Poha बिल्कुल अलग-अलग है, चिपका चिपका नहीं है। और खटास के लिए एक चम्मच नींबू का रस डाल देना है। अगर खट्टे मीठे का सही बैलेंस ना हो ना तो Poha खाने का मज़ा भी नहीं आता है। लास्ट में आपके घर में जो भी नमकीन हो ऊपर से डाल सकते हैं, जैसे कि आलू भुजिया, सेवियाँ। अगर कुछ नहीं डालना है तो कुछ मत डालना, वो तो और भी हेल्दी है। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और चैनल को subscribe कर देना। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। Thank you.